हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में बीपीएससी के जो सड़सठवीं प्री एग्ज़ाम हुई थी उसका क्वेश्चन को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप बीपीएससी या फिर बीपीएससी के तहत जो टीचर्स की एग्ज़ाम होने वाली है उसकी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में हम हिस्ट्री के जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उसका डिस्कशन करेंगे। तो अगर आप टीचर की तैयारी कर रहे हैं, बिहार टीचर की, तो आपके लिए काफ़ी ही इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि जो बीपीएससी किस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही आइडिया लगा सकते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और हाँ, आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए, पहला क्वेश्चन है हमारा, प्रथम बौद्ध सभा कहाँ आयोजित हुई थी? तो बहुत हर एग्जाम पूछा जाता है ये क्वेश्चन। प्रथम बौद्ध सभा जो है राजगृह में आयोजित किया जाता है, जो वर्तमान में राजगीर के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस गुप्त शासक ने अपने बड़े भाई की हत्या कर करके सत्ता को प्राप्त प्राप्त किया था? तो वह कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने भाई की हत्या कर करके सत्ता हासिल की थी। अगला है, वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो वह था पुष्यभूति ने वर्धन राजवंश की स्थापना की थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। सिक्सटी थ्री का आंसर हो जाएगा ए। पुष्यभूति ने वर्धन राजवंश की स्थापना की थी। अगला है, रोमन साम्राज्य से व्यापारिक संबंध किसने स्थापित की थी? तो रोमन साम्राज्य से व्यापारिक संबंध स्थापित करने वाले कौन थे? तो वह था कुषाण। कुषाण ने रोमन साम्राज्य से व्यापारिक संबंध स्थापित किए थे। अब है मुस्लिम शासक जिसका साम्राज्य दार उल इस्लाम का एक भाग माना जाता था, वह शासक कौन था? तो वह था इल्तुतमिश। इल्तुतमिश का शासक शासन ही दार उल इस्लाम का एक भाग माना जाता है। अब है इनमें से कौन से खलीफा हैं, इनमें से कौन से शासक है जो खलीफा के शक्ति का विरोध किया था? तो वह कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने ही खलीफा के शासक शासन का शक्ति का विरोध किया था।
अब है तुगरिल खां ने किसके शासन के दौरान विद्रोह किया था? तुगल तुगरिल खां ने किसके शासन का विद्रोह, किसके शासनकाल में विद्रोह किया था? तो वह था बलबन। तुगरिल खां ने बलबन के शासनकाल के दौरान ही इन्होंने विद्रोह किया था। अब है सर्वप्रथम किस मुगल शासक ने ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया था? तो ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष करने वाले प्रथम शासक कौन थे? तो वह थे औरंगजेब। औरंगजेब ने ही सर्वप्रथम ब्रिटिश का विरोध किया था। अब है इसमें से विलियम बेंटिक के द्वारा जो सामाजिक सुधार किए गए थे वह कौन-कौन से थे? देख सकते हैं इसमें दिया हुआ है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो विलियम बेल्टिक बेंटिक के सामाजिक सुधार किए थे उनमें से थे शक्ति प्रथा का उन्मूलन, दास प्रथा का उन्मूलन और था ठगों के संगठित विद्रोह का दमन भी इन्होंने किया था। तो इसका एक ऑप्शन वन, टू और फोर करेक्ट है। अब है किसने सिंध विजित कर उसका अधिग्रहण किया था? सिंध को विजित कर करके उसको उसका अधिग्रहण करने वाले कौन थे? तो वह थे नेपियर। नेपियर ने ही सिंध को जीता था। भारत का प्रथम जनगणना किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो भारत की प्रथम जनगणना का प्रारंभ हुई थी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। अब है भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस तारीख को फांसी की सजा सुनाई गई थी? तो वह दिन कौन सा था? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सजा सुनाई थी। महात्मा गांधी द्वारा 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह के तीसरे सत्याग्रही कौन थे? तो वह कौन थे? ब्रह्मदत्त। तीसरे सत्याग्रही पूछे गए हैं तो वह थे ब्रह्मदत्त। पहले कौन थे? विनोबा भावे, दूसरा थे राजेंद्र प्रसाद और तीसरा थे ब्रह्मदत्त। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान खुफिया रेडियो किसने प्रारंभ किया था? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान खुफिया रेडियो प्रारंभ किसने किया था? तो वह था उषा मेहता। उषा मेहता ने खुफिया रेडियो का आरंभ किया था।
अब है मुगल मगध शासक बिंबिसार का चिकित्सक कौन था? बिंबिसार का चिकित्सक का नाम पूछा गया है तो उसका चिकित्सक कौन था? तो उसका चिकित्सक था जीवक। याद रखना है, जीवक बिंबिसार का चिकित्सक था। अब है बिहार, बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन है यह। बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर का नाम बताना है, तो वह कौन था? सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा। सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा जो थे भारत बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर थे। अब है संथाल विद्रोह के नेता का नाम पूछा गया। जो संथाल विद्रोह हुआ था उसके नेता कौन थे? तो वह वो थे सिद्धू और कान्हू। सिद्धू कान्हू जो थे संथाल विद्रोह के नेता थे। अब बिहार में चौरी विद्रोह किस वर्ष हुआ था? बिहार का चौरी विद्रोह का नाम पूछा गया है, किस वर्ष हुआ था? तो वह था सत्रह सौ अंठानवे, सेवेंटीन नाइन्टी एट में बिहार में चौरी विद्रोह हुआ था। अब है किस वर्ष उड़ीसा को बिहार से पृथक किया गया था? तो बिहार से उड़ीसा को पृथक किस वर्ष किया गया था? तो वह वर्ष था उन्नीस सौ छत्तीस। उन्नीस सौ छत्तीस में बिहार से उड़ीसा अलग हो गया था। अब है इक्यासी में पूछा गया यह है ज्योग्राफी का, हम हिस्ट्री का क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, जो भी था हिस्ट्री क्वेश्चन को हमने डिस्कस कर लिया है। इस तरह के क्वेश्चन ही बीपीएससी पूछते हैं, तो आप प्रिपेयर हो जाएं इस तरह के क्वेश्चन के लिए। तो चलिए इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।